अगर आप अपने पैसे बहुत ज़्यादा खर्च करते हो और सेविंग्स ना होने के प्रॉब्लम से पछता रहे हो तो बिल्कुल सही जगह पर आए हो। आज आपको बताऊंगा वो सारी चीज़ें जो कंपनीज यूज करती हैं ताकि आप ज़्यादा पैसे खर्च करो, और ये भी बताऊंगा कि आप अपने लाइफ में कुछ सिंपल बिहेवियरल चेंजेस क्या ला सकते हो जिससे आप अपने खर्चों को कम कर दो। देखिए, कुछ बहुत ही सिंपल प्रिंसिपल्स कंपनीज यूज करती है अपनी टेक्नोलॉजी में जिससे आप और भी ज्यादा पैसे खर्च करो। सबसे पहली चीज होती है रिडक्शन ऑफ फ्रिक्शन। कंपनीज ने समझ लिया है कि जितना आसान होता है आपके लिए पेमेंट करना, उतना ज्यादा आप खर्च करते हो। बहुत सिंपल एग्जांपल से बताता हूं आपको। ऐसा नहीं लगता जब से UPI आया है आप और ज्यादा खर्च करने लगे हो? ये चीज आपके साथ ही नहीं, हर एक इंसान के साथ हो रही है। ऑन एवरेज जब से UPI आया है, मैंने जिस किसी इंसान से बात की उन्होंने यही कहा, मैं अब पहले से ज्यादा पैसे खर्च कर रहा हूं। क्योंकि बहुत सिंपल होता है यार, अपना फोन निकालना, क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करना। इस चीज को सॉल्व करने का एक बहुत सिंपल सोल्यूशन है, that is carry cash. And जब भी हो सके कैश से ही पेमेंट करना। ये सुनने में बहुत ही ज्यादा स्टूपिड लगेगा, लेकिन इट एक्चुअली वर्क्स। जब भी हम एक्चुअल कैश के साथ पार्ट करते हैं और किसी को देते हैं, हमारे ब्रेन को थोड़ा सा दर्द होता है। इसी की वजह से हम और ज्यादा माइंडफुल हो जाते हैं, ध्यान रखते हैं कि हम कहां पर खर्च कर रहे हैं। लेकिन UPI के केस में ऐसा बिल्कुल नहीं होता। आप स्कैन करते हो, टिडिंग करके आवाज आती है एंड यू आर डन। यही सेम फ्रिक्शन रिडक्शन का प्रॉब्लम अब और भी ज्यादा खराब हो गया है दो नए प्रोडक्ट्स की वजह से। सबसे पहला है UPI लाइट। आपने आज के जमाने में एड्स देखी होंगी, क्रिएटर्स भी इस पे रील बना रहे हैं कि आप छोटी अमाउंट्स की पेमेंट्स बिना एक पिन के कर सकते हो। जिसको नहीं पता बता देता हूं, UPI लाइट बहुत ही सिंपल फंडा होता है। आपकी एग्जिस्टिंग UPI अकाउंट में एक UPI लाइट अकाउंट लिंक हो जाता है। आप अपने बैंक अकाउंट से इस UPI लाइट अकाउंट में दो हजार रुपए तक डाल सकते हो और इस दो हजार रुपए को आप यूज कर सकते हो छोटे मोटे परचेसेस के लिए। जैसे अगर आपको सब्जी खरीदनी है सौ रुपए की, तो आपको पिन डालने की जरूरत नहीं। अब हाँ, ये कन्वीनियंट है, लेकिन ये फ्रिक्शन का एक और लेयर हटा देता है पिन एंटर करने का, जिसकी वजह से ऑब्वियसली आपके स्पेंड्स बढ़ जाएंगे। और दूसरी चीज है एक रुपे का क्रेडिट कार्ड। भारत में करंटली सिर्फ एक ही क्रेडिट कार्ड नेटवर्क है जो है रूपे। ये आपको UPI के थ्रू क्रेडिट कार्ड पेमेंट्स करने देता है। यानी आप अपने जीपे, पेटीएम जैसे ऐप पर अपने रूपे क्रेडिट कार्ड को लिंक करते हो और फिर क्यूआर कोड को स्कैन करके वहां से पेमेंट करते हो। पहले ही जब गूगल पे के थ्रू आप अपने बैंक अकाउंट से पेमेंट कर रहे थे, आपके खर्चे बढ़ गए। इमेजिन कीजिए क्रेडिट कार्ड वहां पे लगने के बाद और कितने बढ़ेंगे। क्रेडिट कार्ड सिर्फ रिस्पॉन्सिबल लोगों के लिए एक अच्छा टूल होता है। अगर आप बहुत ज्यादा स्पेंड करते हो, इंपल्स परचेसेस करते हो, अगर चीज दिखी और पसंद आ गई तुरंत खरीद लेते हो, तो क्रेडिट कार्ड शायद आपके लिए अच्छी चीज नहीं है। एक न्यूज आर्टिकल था जिसमें बताया गया था कि क्रेडिट कार्ड यूजर्स जो होते हैं वो on average non credit card users से तीन गुना ज्यादा स्पेंड करते हैं। एंड ऑनेस्टली ये मैं खुद एक्सपीरियंस कर चुका हूं। जो स्पेंड करने का आपका मूड होता है वो क्रेडिट कार्ड हाथ में आने के बाद और भी ज्यादा बढ़ जाता है बिकॉज ऑफ टू थिंग्स। एक तो क्रेडिट कार्ड आपको बार बार ऑफर्स देते रहते हैं और उससे आप ललचा जाते हो। लेकिन एक बात हमेशा याद रखना, क्रेडिट कार्ड आपको ऑफर इसलिए देता है क्योंकि उसमें आपका नहीं, कार्ड कंपनी का ज्यादा फायदा होता है। हाँ, ऐसे कुछ ऑफर्स होंगे जहां पे एक्चुअली आपका फायदा हो रहा है, लेकिन ये सारे ऑफर्स सिर्फ आपको आदत डालने के लिए दिए जाते हैं। मैंने एक वीडियो बनाई थी on why you shouldn't buy an iPhone, उसमें एक चीज बताई थी, जब भी नया आईफोन आता है एप्पल एडवर्टाइज करता है कि स्पेसिफिक बैंक के क्रेडिट कार्ड के साथ आपको छह हजार रुपए की सेविंग्स मिलेंगी ईएमआई पर, लेकिन इस छह हजार रुपए की सेविंग्स करने पर आप एक लाख पैंतीस हजार के आईफोन के लिए एक लाख पचास हजार देते हो, जो बाकी की अमाउंट है वो इंटरेस्ट है। आप शॉपिंग करने निकलते हो तीन हजार रुपए के बजट को लेकर, लेकिन तब आपको पता चलता है अगर आप छह हजार की शॉपिंग करेंगे तब आपको एक हजार का कैशबैक मिलेगा। आप बोलोगे अरे वाह, मुझे तो एक हजार का कैशबैक मिला, मेरा क्रेडिट कार्ड कितना बढ़िया है, लेकिन आप निकले थे तीन हजार की शॉपिंग करने, तो छह हजार की शॉपिंग करके कैशबैक के बाद आपने पांच हजार रुपए खर्च किए अपने ओरिजिनल बजट से पचास परसेंट से भी ज्यादा। और दूसरी चीज ये होती है कि क्रेडिट कार्ड आपको एक फॉल्स वेल्थ का सिग्नल देता है। जैसे मान लो आपने आज क्रेडिट कार्ड पर दस हजार रुपए का ट्रांजैक्शन किया और आपको ये वापस देने हैं पैंतालीस दिन बाद, और आपके बैंक अकाउंट में बीस हजार रुपए। अब इस पूरे पैंतालीस डेज के पीरियड में आप देख रहे हो कि भाई बैंक अकाउंट में बीस हजार रुपए, क्रेडिट कार्ड का थोड़ा बैलेंस है, क्या फर्क पड़ता है, और खर्च करते हैं। फिर ऐसा आपके दस हजार पंद्रह हजार बन जाते हैं, फिर पंद्रह हजार बीस हजार बन जाते हैं, और बीस हजार चालीस हजार बन जाते हैं। और ऐसे देखते देखते आपके दस हजार रुपए का बैलेंस क्रेडिट कार्ड पे धीरे धीरे पचास हजार का बन जाता है। और जब वापस देने के लिए सफिशिएंट पैसे नहीं होते तब आप मिनिमम अमाउंट पे करते हो और बाकी की अमाउंट रोल ओवर करके इंटरेस्ट पे करते हो। तो यहां पर एक मेजर चीज जो आपने फॉलो करनी है दैट इज अपने बैंक अकाउंट को देखना है क्रेडिट कार्ड बैलेंस एडजस्ट करने के बाद। जैसे मान लो मेरे बैंक अकाउंट में पचास हजार है, मेरे क्रेडिट कार्ड पे तीस हजार का बैलेंस है और मुझे दस हजार रुपए की कोई चीज खरीदनी है, तो मैं क्या करूंगा, अपने बैंक अकाउंट से पहले क्रेडिट कार्ड बैलेंस को माइनस करूंगा और फिर जो अमाउंट बचती है उसके बेसिस पर अपने उस चीज की अफोर्डेबिलिटी जज करूंगा। Always remember that credit card is not free money. Credit cards को ऐसा डिजाइन किया जाता है ताकि आप और ज्यादा स्पेंड करें। दूसरी एक चीज है जो आपने ऑलरेडी की होगी, अगर की है तो प्लीज इसको अंडू कर देना, रिवर्स कर देना। दैट इज अपने सारे कार्ड्स और UPI की डिटेल्स शॉपिंग और फूड डिलीवरी एप्स पर सेव करके रखना। आपको पता है आप अगर किसी फूड डिलीवरी ऐप पर जाके एक चीज मंगाते हो और आपकी सारी पेमेंट डिटेल्स वहां पर सेव्ड है, तो आप सिर्फ दो से तीन क्लिक्स के अंदर उस चीज को अपने घर पर डिलीवर करवा सकते हो। आप देख रहे हो यहाँ पर कितना कम फ्रिक्शन है। सिंपल है, एड टू कार्ट किया, ऑर्डर प्लेस किया, ओटीपी एंटर किया एंड डन, खाना घर पे आ जाएगा, या फिर अमेज़न से कोई पार्सल घर आ जाएगा, मिंत्रा से कपड़े आ जाएंगे। ये इतना आसान रखा जाता है आपकी convenience के लिए नहीं, बल्कि आपको और ज्यादा स्पेंड करने, इंड्यूस करने। जैसे मान लो आपको जाकर एक टीवी खरीदना है और आप इतना श्योर नहीं हो, वो आपको बताते हैं कि सर हमारे पास एक थर्टी डे फुल रिफंड गारंटी है, अगर आपको प्रोडक्ट पसंद नहीं आया तो कोई टर्म्स एंड कंडीशन नहीं है, आप तीस दिन के अंदर कभी भी वापस ले आइए, हम ले लेंगे। तो ऐसा बोलकर आप उस प्रोडक्ट को खरीद लेते हो और फिर जब आप उसको घर ले जाते हो और यूज करते हो, आपको उस प्रोडक्ट के साथ एक अपनापन महसूस होने लगता है। इस चीज को एंडाउमेंट इफेक्ट कहते हैं। यही सेम चीज सब्सक्रिप्शंस में भी होती है। स्पॉटिफाई प्रीमियम या एप्पल म्यूजिक ले लेते हैं, तीन महीने एक महीना फ्री तो है, क्या फर्क पड़ता है। और कई बार तो ये होता है कि सब्सक्रिप्शन की बस चार दिन की चांदी होती है, आपको मजा आता है, फिर आप भूल जाते हो और बहुत से लोगों के सब्सक्रिप्शंस चलते ही रहते हैं। और सबसे लास्ट चीज यह है द डिस्काउंट ट्रैप. देखिए एक बात आपने रियलाइज करनी है, ऐसी कोई भी कंपनी नहीं है इस पूरे दुनिया में जो आपको एक डिस्काउंट देने के बाद लॉस बनाएगी। हर एक कंपनी जो आपको डिस्काउंट दे रही है दैट इज बिकॉज उसको उस सेल से कोई पैसे कमाने हैं। अब मान लो मैं आपको एक शर्ट बेचता हूं और मुझे उस शर्ट को बनाने छह सौ रुपए लगते हैं और मेरा पर्सनल टारगेट ये है कि मुझे किसी भी हाल में उस शर्ट से सौ रुपए का प्रॉफिट कमाना है। तो ऑब्वियस सी बात है मैं सात सौ के नीचे आपको वो शर्ट नहीं बेचूंगा। तो आपको पता है मैं शर्ट की प्राइस क्या लिखूंगा, पंद्रह सौ रुपए। और उसके बाद आपको बोलूंगा देख भाई तू अपना दोस्त है इसीलिए तुझे पंद्रह सौ में नहीं सिर्फ हजार रुपए में दूंगा, पांच सौ रुपए का डिस्काउंट। ये डिस्काउंट लिटरली यहाँ पर कुछ भी नहीं है। ये पंद्रह सौ रुपए का जो फिगर था वो इमेजिनरी था, उसके बाद जो पांच सौ रुपए मैंने हटाए वो भी इमेजिनरी थे। और अगर मैं आपको हजार रुपए में बेचता हूं तो मैं सिर्फ सौ रुपए का नहीं चार सौ रुपए का प्रॉफिट कमाऊंगा। और यही सेम चीज हर एक ब्रांड जानती है, इसीलिए वो आपको इतने सारे रिवॉर्ड्स, इतने सारे कूपन्स देते हैं। आप बाहर निकलते हो जूस का एक डब्बा खरीदने और वहां लिखा होता है कि buy three and get two free, और आप खरीद लेते हो और आप जब बाहर निकलते हो आपको लगता है भाई मैं तो कितना जीनियस इंसान हूं, मैंने तीन का पैसा दिया और पांच ले लिए। लेकिन भैया आप निकले थे सिर्फ एक डब्बा खरीदने, लेकिन आप तीन डब्बे के पैसे देके आ गए। तो आप ही बताइए कि आप जीते या हारे। बोलने का ये मतलब है कि जस्ट बिकॉज एक चीज सस्ती है या आपको उस पर एक अच्छी डील या डिस्काउंट मिल रही है, इट डजंट मीन कि आपने वो परचेस करना ही है। आपके परचेसेस लिटरली सिर्फ दो चीजों से ड्रिवन होने चाहिए। सबसे पहला, क्या मुझे इसकी जरूरत है? ये सबसे इंपॉर्टेंट परचेसेस होते हैं, आप इसको टीयर वन परचेस कह सकते हो। ऐसे परचेसेस जो नॉन निगोशिएबल रहते हैं, आपको ये खर्चे करने ही पड़ेंगे, जैसे आपकी ग्रोसरीज, आपके इलेक्ट्रिसिटी का बिल। लेकिन दूसरे होते हैं जो है टीयर टू परचेसेस, जो है आपके लग्जरी के लिए, आपके मजे के लिए, जो आपको खुशी देते हैं। तो यहां पर आपने एक सब्जेक्टिव डिसीजन लेना है कि वो अमाउंट कितनी है, आप कौन सी चीज खरीद रहे हो, आपको कितने टाइम तक उसकी खुशी मिलेगी। अगर वो एक छोटी सी चीज है या एक छोटा एक्सपीरियंस है जो आपके बजट में आ रहा है तो definitely you should do it. लेकिन अगर वो एक बहुत बड़ी चीज है, आपके बजट में नहीं आ रहा है, लेकिन जस्ट बिकॉज वहां पर एक ईएमआई है या ऑफर है, इट डजंट मीन आपने उस चीज को करना है। बिकॉज जब आप ये चीज करोगे, आज के पल में आपको जो टेम्पररी खुशी मिलेगी वो आपके फ्यूचर में आप रिग्रेट करोगे। तो आपके खुशी को थोड़ा सा डीले करने की जगह आप आज ही सारी चीजें करते हो, फ्यूचर में कंज्यूम करते हो by making EMIs and using credit products, और उसके बाद जाके जब फ्यूचर में एक दिन आता है आपको रियलाइज होता है कि भाई मेरे पास इतने सेविंग्स नहीं बचे, और तब जाके आपको समझता है कि यार उस टाइम पे थोड़े सेंसिबल फाइनेंशियल डिसीजंस लेने चाहिए थे। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहा कि आपने अपने खुशी के लिए कोई चीजें नहीं करनी चाहिए, आपने वो सारी चीजें करनी है जिससे आपको खुशी मिलती है, लेकिन रिस्पॉन्सिबली, सच दैट आपका फाइनेंशियल फ्यूचर खतरे में ना हो। खर्चा करने का लेकिन लिमिट में। अगर आपको ये रेफरेंस समझी तो कमेंट करके बताइए, और ऐसे ही वैल्यूएबल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं ऐसे वीडियोस आपके बेनिफिट के लिए बनाते रहता हूं। मैं आपको अगले वाले में मिलूंगा। सी यू नेक्स्ट टाइम.